तो आप से भी का वैलकम है तनुकलासस हाटकों में कैसे हैं आप लोग उमीद करते हैं आप लोग अच्छे होंगे सुअस्थ होंगे और बहुत ही अच्छे से पराई कर रहे होंगे अगर तुम सूरज की तरह बहुत है और बहुत ही मज़धार चैप्टर है उससे पहले एक लाइन है आप लोगों के लिए जो कि बहुत इंपोर्टेंट है जो कि आपको ध्यान से सुनना चाहिए अगर तुम सूरज की तरह चमकना चाहते हो तो सूरज की तरह जलना सीखो अगर आप चाहते हैं कि आप भी सूरज की तरह चमके है ना सूरज क्या करता है पूरी दुनिया को उजाला करता है सूरज को सब जानता है तो अगर आप भी चाहते हैं कि आप सूरज की जैसा चमकें, तो आपको सूरज की तरह पहले जलना होगा, जलने का मतलब क्या हुआ बच्चों, कि आपको भी मेहनत करना होगा, दिन दुगुनी, रात चोगुनी करके आपको मेहनत करना होगा, एक कोईंट आपको याद करना पड़ेगा, तभी जो है आप चमकेंगे आपके पूरे परिवार का नाम होगा, आपके गाओं का नाम होगा, है ना, चलिए तो अगर आप सूरज की तरह चमकना चाते हो तो सूरज की तरह जलना भी सीगो, सिर्फ आप अगर चाहेंगे कि चमकेंगे लेकिन जलेंगे नहीं तो फिर बच्चों नहीं होगा है ना चलिए अब बताएंगे आप लोग फटापट एक बर वीडियो को शेर जितना भी हो सेके कर दी होंगे उमीद करते है इसा आज जो है एक नया चप्टर आप लोगों के लिए यहां पर आपको याद हो जाएगा ठीक है चलिए तो चैप्टर का नाम क्या था हम लोगों का सीट युद्ध का दौर जिसको बोलते है अब यह सीट युद्ध क्या होता है सबसे फिले इसको समझते दौर का तो मतलब समझ में आ गया कि जो चीज़ चल रहा होता है उसको दौर कहते हैं जैसे माल लेते हैं अभी महंगाई चल रहा है तो उसको क्या बलेंगे महंगाई का दौर है ना अब जो देखिए सीट युद्ध क्या होता है सीट का मतलब होता है थंडा यानि कि कि हम एक दूसरे को, एक दूसरे के साथ लडाई करते, एक दूसरे को मार देते, लेकिन तब भी कोई लडाई लढाई नहीं हुआ, इसी को सीतुद्न कहते है, जैसे यह जो चक्टर है, वो अमेरिका और सुविसंग के बीच लडाई का है, है ना तो अमेरिकार्ट सुवे सेंग की जो है वो आपने सामने हो जाते हैं और इस तरह का स्थिती उत्पन हो जाता है कि दोनों एक दूसरे को खतम कर देगा लेकिन तब भी एक दूसरे पर हमला नहीं करता है इसी को कहते हैं सीटुद ठीक है आप सबको पता है दिखे तो उ चलिए पोलिगल साइंस का मतलब क्या होता है राजनिती सास्त तो पोलिगल साइस में जो है आपका दो भुक है एक किताब का नाम है समकालीन विश्वराजनिती एक किताब का नाम क्या है समकालीन एक किताब का नाम है बच्चों समकालीन विश्वराजनिती है ना एक जहां पर हम लोग उनी सो बाद से पूरी उनी सो पैतालेस के बाद से पूरी दुनिया के बारे में पढ़ते हैं और एक जो किताब है जिसका नाम है सुवतंत्र भारत में राजनी तो याद रहिएगा ये दोनों किताब को हम लोग पढ़ेंगे है ऐसा नहीं कि सरी एक किताब को पढ़ेंगे है ना तो दो किताब आपका है पोलेगल साइस में एक है समकालिन विश्व राजनिती एक है सुवतंतर भारत में राजनिती तो यहां पर हम लोग जो है आजादी के बाद से लेकर के राश्टर निर्मान से लेकर के आजादी के से लेकर के भारत के बारे में अभी तक के बारे में पढ़ते हैं तो इस किताब में लोग भारत के बारे में पढ़ते हैं सुवतंतर भारत मतलब आजाद भारत के बारे में और समकालिन विश्व राजनिती का मतलब हुआ कि इसमें हम लोग 1945 के बाद यारी कि दूईती कि युदु का नहीं होना। इसी को कहा जाता है सीथ युद। अब चलिए कोई भी चाप्टर शुरू करने से पहले उनकी वारे में थोरा सापको जानकारी होनी चाइए कि भाई राजनिती शास्त्र होता क्या है राजनिती का मतलब तो आप सबको समझ माग गया कि क्या होता है शाशन राज का मतलब तो आपको समझ माग गया कि शाशन और नीती का मतलब होता है उचित समय और उचित अस्थान पर उचित काड़िय करने की कला ठीक है याद रखेगा राज का मतलब होता है शाशन और नीती का मतलब होता है जाना कि मतलब यानि की पोलिजी और राजिक मतलब शाशन तो यह राजनिती जो है दो सब्दे से बिलके बना है एक है आपका शाशन और यह आपका समय उचीत अस्हान उचीट कारिये करने की कला ठीक है वह विज्यान जो मानब के एक राजनीतिक और समाजिक प्रानी होने के नाते उससे सम्मनित राज्य और सरकार दुरु संस्ता को अध्यन कराता है कहने का मतलब है कि राजनीती में हम लोग पढ़ते हैं आदमी को कितना चीज़ का हक है यानि कि जैसे आप इस देश में है तो आपका क्या करतव यह है टोटल करतव यह कितना होता है ग्यार है याद रिखेगा टोटल करतव यह कितना होता बच्चो ग्यार है टोटल मॉली का धिकार कितना है छे पहले साथ मॉलिक अधिकार था लेकर अभी एक मॉलिक अधिकार को हटा दिया गया है जो मॉलिक अधिकार का नाम था संपत्तिक अधिकार उसको हटा दिया गया है ठीक है तो आपको किस किस चीज का करतवी है आपको अपने देश का सेवा कैसे करना चीए आपको क्या हक है, है रहा, आप इस देश के लिए क्या-क्या कर सकते हैं, तो ये सारा चीज जो है, बच्चों, वो आपको राजनिती बताएगा, ठीक है, तो वह विज्ञान जो मानब के इस राजनितिक और समाजिक परानी होने के नाते, वह विज्ञान जो मनुष्य के एक और एक समाजिक परानी होने के नाते, उससे संबंदित, राज और सरकार दोनों संसाव का अध्यन कराता है, कि सरकार को क्या हक है, सरकार क्या-क्या कर सकता है, हम लोग क्या-क्या कर सकते हैं, इनकी बारे में बताता है, उसी को राजनिती कहते हैं, यह एक ऐसी विशे होती ह जो हम सभी को एक अच्छी नागरिकता का अध्यन कराता है है अभी अबने में बताया कि एक ऐसा विषय होता है राजनीती सास्त्र जो कि एक अच्छे मतलब कि आप समझ सकते हैं कि आपको किस चीज का हक है आपको किस तरीकी से करेगी कि आपका दिस और तरकी करेगा डवलब करेगा तो यह हम लोगों को कौन बताता है राजनीती सास्त्र बताता है मौलिक अधिकार एवं मौलिक कर्तवियों का यान कराता है अभी हमने आपको बताया कि यह जो राजनिती सास्त्र है वो मौलिक अधिकार और मौलिक कर्तवियों के बारे में बताता है कि हम लोगों का मौलिक अधिकार क्या क्या है मौलिक कर्तविय क्या क्या है इनकी बारे में बताता है नागरी सास्तर का पिता कहा गया है अरस्तू को याद रिखेगा यह युनान का रहने वाला था तो अगर आपको पूछ दिया जाए बच्चों कि बताओ राजनीती सास्तर का पिता जी का नाम क्या था राजनीती सास्तर का पिता किसे कहा जाता है तो वो जो कहा जाता है वो है अरस्तु ठीक है और ये रहने वाला था युनान का ठीक है गुड मॉर्निंग टॉप लियाकत खान कोई भी कोई भाई हमको भी गुरूप में जोर लिजिए काउंसा गुरूप में ब्रदर कोई गुरूप तो नहीं है टिलिग्राम है सिर्फ एक है ना टिलिग्राम पर आप परसन है कि आपको सारा कोई यहीं प्याद हो जाएगा बिल्कुल आप टेंशन मत लिजिए सिर्फ मेरी बात को ध्यान से सुनिए भाई सारा चीज आपको यहीं याद होने वाला ठीक है चलिए बहुत जबरदस्त वीडियो को आप लोग बर शेयर कर दीजेगा सारे छे अबरिका भी लग जब तानाता ने हो रहा है वद वहें पूड़ा एक्दम गुस्चे में पावर में हें लेकर को यूद्य नहीं होना पद भी एक दूसरे पर हमला नहीं करना इसी को तो सीदय कहते हैं अगर हमला कर देता तो फिर को यूद्ध होता है सजिदो थोड़ी हो पढ़ेंगे, खतम के बारे में पढ़ेंगे, इसके दोरान क्या-क्या हुआ, उनके बारे में पढ़ेंगे, इस चैप्टर में, या निकि लगबख सब कुछ के बारे में इस चैप्टर में पढ़ेंगे, ठीक है, सर यह चैप्टर हटा गया है ना, नहीं, बिलकुल नहीं, को बीहर बोट बिषव वाला नहीं हटाया है गर कोई हटाया भी होगा तो बिहार बोट वाला नहीं हटाया है ना तो हम आपको सारा चीज पर आंगे आपको अभी नहीं लेकिन UPC बगरा कराईगे वहाँ पर काम देगा पाकि बिहार बोर्ट पर कोई भी चप्टर नहीं हटाया गया है इसलिए आपको एक एक लाइन पराएंगे ठीक है देखे दुवीतिय विश्वद्य के बाद दुवीतिय विश्वद्य कब से कब तक चलाता बच्चों याद है कि आप लोग को 1949 से लेकर के 1945 के बीच में याद रखेगा 1949 से लेकर 1945 के बीच में जो है आपका दुवीतिय विश्वद्य चलाता ठीक है तो दुवीतिय विश्वद्य के बाद के काल में सायुक्तराज अमेरीका और सुविछ संह रूस के बीच उत्पन तनाओं को याद रखेगा दुवीती विश्वोदे के बाद सायुक्तराज अमेरीका और सुविछ संह ions के बीच जो की एक तनाओं उत्पन हुआ था तनाओं का मतलब होता है से तनाव उत्पन हुआ, इसी तनाव को तो कहते हैं सीत युद्ध, कोई नया वर्ड थोड़ी है, दूसरे सब्दों में सीत युद्ध होने की पूरी संभावना हो, दूसरे सब्दों में युद्ध होने की पूरी संभावना हो, लेकिन फिर भी कोई युद्ध ना हो, इसी क सीत उद्ध कहते हैं, मैंने क्या कहा, कि युद होने का पूरा संभावना है, कि युद जो है, वो होकर रहेगा, लेकिन तब भी कोई युद नहीं होता है, इसी को हम लोग कहते हैं, सीत उद्ध, इसी को क्या कहते हैं, बच्चों, सीत उद्ध, ठीक है, आगे हम लोग चलते ह सीत उद्ध का दौर के बारे में समझते हैं, देखिए, सीत उद्ध का मतलब एक ऐसा युद्ध, जो कि पूरी संभाव ना हो, कि युद्ध होकर रहेगा, बट कोई उद्ध नहीं होता है, उसी को क्या कहते हैं, सीत उद्ध का दौर, सीत उद्ध के दौरान अनेक संकट सामन नहीं हुई है ना आप बोलेंगे सर्फ फिर खोनी लड़ाए कैसे हुआ था जब खोनी लड़ाए हुआ था तो इसको स्थीति दुपी कहे तो देखिए उस वक्त में जो पूरी दुनिया है वो दो ख्यमों में बढ़ गई थी है ना एक अमेरिका के तरफ और एक सोवेश होगा है ना तो उस वक्त में अमेरिका भी सक्ति साली था रूस भी यानिकि सोवेश संग भी सक्ति साली था ठीक है यूएससर लेकिन यूएससर जो है वो चाहता था सामयवादी को यानिकि वो चाहता था कि पूरी दुनिया में सामयवादी फैले वहीं पे जो है अमेरिका चाहता था कि पूरी दिना में पुंजवादी फेले बस इसी दोनों का विचार अलग-अलग होने के वज़े से ये युद्य सुरू हुआ ठीक है अब यहाँ पर युद्य के दौरान जो है क्योंकि दोनों दुनिया दो भागों में बढ़ गई थी तो कहीं कहीं पे माल लेते हैं अमेरिका का तरफ है और आप जो है वो रूस के तरफ है तो अमेरिका रूस तो आमने सामने नहीं आया लेकिन हम और आप आमने सामने आकर के लड़ाई कर लिए जैसे होता ना कि कोई विराट कुली का फैन होता है कोई MS धोनी का फैन होता है अब विराट कुली MS धोनी तो आपस में बहुत अच्छा है, बातचीत मस्त चल रहा है, लेकिन उसका जो फैन है, वो आपस में थोड़ा बोत मुडवेर कर लेता है, लड़ाई कर लेता है, ना, तो वही चीज़ें आपर कहा जा रहा है, कि सीथ उत्य के दोरान अनेक संकट सामने आए, खूनी पर सीथे सीथे मुडवेर की स्थीती में आ चुके थी, है ना, यहां पर क्या लिखा हुआ है, कि कई ऐसी जगह थी, जहां पर जैसे कि एक जगह का नाम है कोडिया, एक बरलीन है, एक कांगो है, और अन्य ऐसे कई जगह है, जहां पर रूस और अमेरिका या फिर रूस का जो सपोर्टर था, और जो अमेरिका का सपोर्टर था, वो आमने सामने आ गया था, ऐसा लग रहा था कि अब जो युद्ध है, वो होकर रहेगा, लेकिन तब भी कोई युद्ध नहीं होता है, ठीक है, चलिए, कोडिया, वियतनाम और अफगानिस्तान जैसे कुछ छेतरों में वयापक जनहानी हुई, क्योंकि महाशक्तियों के सहयोगी राष्ट युद्ध में सनलग न थे, लेकिन विश्व पर्मानु युद्ध से बच गया, मैंने अभी आपको क्या कहा, कि कोडिया हो गया, वियतनाम हो गया, अफगानिस्तान हो गया, यह कई ऐसे छेतर थे, जहांपर ऐसा लग रहा था, कि युद्ध जो होगा, यानि कि जो उनका सहयोगी राष्ट था, यानि कि इसको सपोर्टर था, जो भी अमेरिका का या रूस का, जो सपोर्टर था, ऐसा कई जगह हुआ, यानि कि जगह का भी नाम आपको बता दिया, कूरिया, वियतराम और अफगानिस्तान जहां पर इसा लग रहा था, जन्हानी भी कुछ-कुछ हुई है, कुनी लडाय भी कुछ-कुछ हुई है, और युद भी हुआ है, ठीक है, लेकिन आमने सामने अमेरिका और रूस का नहीं हुआ है, एक था, एक जगह हुआ था, जो की बिलुकुल बगल में आ गया था, दोनों अमेरिका और रूस, वो भी आपको बताएंगे कहां पर, लेकिन तब भी कोई युद नहीं हुआ था, ठीक है, और इसी वज़े से जो परमानु युद है, वो बज गया, क्योंकि अगर रूस और अमेरिका सामने आता था, दोनों के परमानु था, दोनो आपसमा लडने वला था, जब कुछ होने वला था, तो फिर कुछ समझदारी के बाद, कुछ दिनों के बाद, फिर इन दोनों ने आपसमा सहयोग कर लिया, आपसमा समझवता कर लिया, और कहां कि नहीं अब युद नहीं करेंगे, क्योंकि अगर परमानु गभम वगरे का परयोग करे, अगर युद करे, तो इसका प्रिनाम जो है, वो बुरा ही होगा, यह किनन सा बात है, बहुत बुरा प्रिनाम होता है, पूरी दुनिया तहसरा सो जाती, है न, क्योंकि दोनों महाशक्ति उस वक्त में था, और इसी वज़े से कोई युद ना हो, कोई बहुत परमानु जो है, यानि कि उसको नहीं परयोग किया जाए, उनका नहीं परसार किया जाए, इसी को कहते है, परमानु अपरसार संदी, तो इस पर भी जो है, दोनों दे सिगनेचर कर दिया, अस्तर रहे अंतर पर भी दोनों दे सिगनेचर कर दिया, क्यों कर दिया, ताकि दो जो कि आपको पूछा जाता है अभी जितना भी पॉइंट आपको बता हैं यह सारा पॉइंट आपके लिए इंपोर्टेंट है तो याद रहेगा बहुत इंपोर्टेंट है यह PDF अगर आप लेना चाहते हैं बच्चों तो यह आपको एप पर मिलेगा आपका नाम तनू कुला और धूरी राष्टों के भी दिवीते विशुद उनिचालिस से उनिचालिस से उनिचालिस तक चला आप सबको पता है कि पूरी दुनिया जो है उस वक्त में जब यूद चल रहा था उस वक्त में भी दो तरफ था है ना एक तरफ जर्मनी वगर था जापान वगर था ठीक किसके किसके भी एक मित्र राष्ट के भी और एक धूरी राष्ट की भी यह जो युद है वो कब से कब तक चला था 1949 से 45 तक तो आपको पूछा जाए कि दुवीते विशुद कब से कब तक चला 1949 से 45 ठीक है उनके बार मित्र राष्टों के अगवाई जो है वो अमेरिका कर सुवेज संग, बिर्टेन, फ्रांस कर रहे थे है ना मित्र राष्ट के तरफ कौन था एक था अमेरिका, एक था सुवेज संग, एक था फ्रांस और एक था बिर्टेन याद रहेगा सुवेज संग जो है उस वक्त में अमेरिका का तरफ था ना कि बिलकुल उस वक्त में दो देश था, एक देश का नाम था अमेरिका, जो कि सब को पता है, एक था सोवेशन, वो भी अमेरिका के तरफ था, एक था ब्रिटेन, एक था फ्रांस, ये सभी किस के तरफ था, मित्र राष्ट के तरफ, ठीक है, अब जो धूरी राष्ट था, उधर धूरी राष्ट का जो कमा है वो अमेरिका सोवेसंग और ब्रेटेन कर रहा था अच्छा एक क्वेश्चन यहां पर आप लोग से पूछना चाहेंगे आप लोग बहुत जदा में को लगता है कन्फीज हो जाते हैं कि सर यह मित्र राष्ट धूरी राष्ट को याद के से रखा जाए देखिए आपको य अपने आपको क्या नाम दिया है मित्र राष्ट मतलब कि वो दोनों दोस्त है है ना वो दोनों क्या है दोस्त है तो अमेरिका सुवेसंग ब्रेटेन फ्रांस यह आपस में क्या है मित्र है दोस्त है यह युद्ध करने नहीं आये थे यह दोस्त है यह तो अपना डिफेंस क कर रहा है अपना बचाओ कर रहा है तो यह आपके हो गए मित्र राष्ट बाकिव जो बज गया वह धुरी राष्ट जैसे की जर्मनी इतली और जापान पर जो हमला किया था अमेरिका उनिसों पैसा आलिस में या देकिनी आप सबको कौन सा युद्ध था हो जो हिरो सिमा और हमला किया था परमानोगम से ठीक है चलिए तो आप सो समझ में आगिया कि यह जो युद्ध है दो गोटों के भी चल रहा था धोरी राष्ट और मित्र राष्ट इस युद्ध में विश्व के लगबख सभी ताकतवर देश सामिल थे यह युद्ध युरोप के बाहर के इल इस युद्ध का जो फैला हुआ था वो कहां तक हुआ था दक्षिन पुरुव एशिया तक चला गया था उधर चीन उधर म्यानमार ता भारत के पुरुवत्तर के कुछ हिस्सों तक जो है इसका फैला हो गया था इसका विस्तार हो गया था ठीक है अगस 1945 में अमेरिका ने जापान के हिरोशिमा और नगासा के पर परमानुबम गिराया और जापान ने आत्मसवर्पन कर दिया ताथा दुईते विश्वदे की समापती हो गई ठीक है समझ में आगे आपको यानि कि अगस 1945 में आपको पूछा जा सकता है कि परमानुबम जो है वो अमेरिका कब फे गया था 1945 में और जैसे 1945 में बम गिरा गया तो जापान का एकदम थलतली छुट गया ठीक है और फिर क्या हुआ जब उनका थलतली छुट गया तो फिर वो आत्मसवर्पन कर दिया अच्छा उसके आगे का कहनि आपको पता है क्या अगर यहाँ पर अगर यहाँ पर अगर य नहीं हुआ वो जो है 1944-45 में अमेरिका के जगह पर बिना मतलब का हमला कर दिया इसको हुआ क्या पता ने उधर अमेरिका जो है बिलकुल सन्यास ले चुका था कि हम भाई किसी से भी यूद नहीं करेंगे हम अपना साइड में बैठे रहेंगे तुम लोग को जो करना है करो त अमेरिका जो है बहुत गुशा गया और जापान पर लगातार दोपर्वानुपहं गिराया येक हिरोसींमा पर और नागा साकी पर जिसका इफेक्ट आज भी पर आंजमा पर नंगरे लूले बच्चे पैदे हो रहे है आपाईज बच्चे पैदे हो रहे हैं समढ़ पैदा आत्मसर्पन कर दिया था और देश बचा कहां है ना जर्मनी तथा जापान हार चुके थे इरोब तथा से स्विस्व विद्वंच की मार जहल रहे थे यानि कि जर्मनी और जापान जो है वो तो बिल्कुल हार गया था एकदम समझे की बिल्कुल निधश्ट होकर के परा था निठाल होके परा था है ना और पूरी दुनिया जो है लगबग जितना भी पूरी दुनिया थी वो विद्वंच हो गया था एकदम समझे के स्थिती जो है बहुत बत्तर हो गई थी अमेरिका और सुविसंग का महाशक्ति बनने का होर में एक दूसरी के मुकाबले खरा होना सीध्युद्य का कारत बना और सारा चीज़ तो सही सही सब को चल रहा था लेकिन क्योंकि अमेरिका भी और सुविसंग दोनों शक्ति साली था बस क्योंकि दोनों शक्ति साली साथ, दोनों दिखाना से आता था कि हम है इस दुनिया का राजा, वो भी चाहता था कि हम इस दुनिया का राजा, बस इसी के वज़े से जो सीद्ध है वो हुआ, ठीक है, तो अमेरिका और सुरिसेंट का महाशक्ति बनने का होर में एक दूसरे के मुकाबले खरा होना यही जो है सित्युद्य का सबसे बड़ा कारण बना ठीक है तो याद रखना कभी भी अगर दो राजा हो तो आप समझ जाए कि वहाँ पर जो है कुछ ना कुछ तो होने वाला एक राजा का है ना या फिर दोनों के भी कुछ ना कुछ युद्ध होगा तो यह जो है सित्युद्य की फीचे कारण था आपको एक एक फ्वेंड अच्छे से समझाएं उमीद करते हैं आपको समझ माया होगा ठीक है अब आशान सब्दों में थोरा सा समझते हैं क्योंकि आप लोगों के लिए है पीडिये जो बच्चे पढ़ते होंगे उनके दिये हैं थोर आप भी समझ लीजिए बारिश हो रहा है भाई लोग कौन है रोयल संजीव राठोर चले बहुत बढ़िया अच्छा तो है यार बारिश नहीं ओडिये लोग परेशान है बारिश हो रहा तो खुस होना चाहिए आपको है ना बच्चों वीडियो को शेर करतो यार एक बार वीडियो को शेर करतो जितने भी लोग अभी तक शेर नहीं किये हैं है ना वीडियो को शेर करिए ज्यादा सेदा बच्चों को जोईन करवाईए इस चैनल के बारे में बताईए आपकी जो कलास है वो सारे 6 बजे आब रोज का रोज चलेगी है ना सारे 6 बज ठीक ना तो याद रखेगा application में भी आपके class एक 4 बजे चलेगी जो course वाले बच्चे हैं उनके लिए तो वो भी याद रखना चलिए सर कितना बजे से class चल रहा है शबनम कुमारी सारे 6 बजे से चल रहा है है ना जी चलिए बहुत जबर्दस तो अब हम लोग आसान सब्दों में सीत युद्ध का मतलब को थोरा सा समझ लेते हैं सीत युद्ध का अर्थ क्या होता है जब दो या दोसे अधिक देसों के बीच एक ऐसी स्थिति बन जाए जिससे लगे कि युद्ध जो है वो होकर रहेगा लेकिन तब भी को युद्ध न तो यह होकर रहेगा एक दम तनाओ जैसा स्थिति रहता है संगड से लेता है कि नहीं आज तो उसको मार कही कि खतम कर देंगे लेकर तब भी को युद्ध नहीं होता है उसी को हम लोग कहते हैं सीत युद्ध मज़ा है रहा आप लोगों को परहाई करने में चली सीतुद्ध जो है वो दूईते विशुद्ध के बाद सुरू हुआ था परश्ण आपको पूछा जा सकता है option आपको दो तरीके से देता है आपको पूछे का बताओ सीतुद्ध कब हुआ तो आपको option में देगा 1945 के बाद से option में देगा 1945 के बाद से तो ये बिल्कुर right answer है 1945 के बाद से 1945 से ये भी right है बट 1945 के बाद से अगर दिया हुआ है तो वो आपको लगाना है कभी-कभी आपको option में दोनों दे रहे देगा दूईते विशुद्ध के बाद या फिर 1945 के बाद, तो फिर वहाँ पर क्या लगाएंगे, तो दोनों नहीं दिएगा, ठीक है, तो 1945 के बाद से याद रखेगा, 1945 के बाद से का मतलब ही हुआ कि दुईती विशुदी जो है, वो खतम हो जोका था, ठीक है, तो दुईती विशुदी के बाद, जो है, सीधी वि लाना चाहता था और जो स्वेसंग है हो सामयवादी को हैना अब सामयवादी क्या होता पुझिवादी क्या होता है तो जैसे आप अपना संपत्ति का मालिक यानि जो आपका प्रोपर्टी है उसका मालिक आप खुद है आपके पास माले दे दो एकर का सीटी तो कब से कब तक चला था बच्चों? 1945-1991 याद रहेगा डेट आपको पूशा जाता है लगबग कई बार पूशा गया है कि सीटी तो जो है वो आपका चला था 1945 से लेकरके 1991 की बीच ठीक है सीटी तो अंत होने का जो मुख्य कारण है वो क्या है सुवे संग का विक्ट तब C2D जो है वो पूर्ट तरीक से बरबाद हो गया यानि कि जैसे पहले जो USSR था USSR जिसको क्या कहते है Soviesang तो Soviesang जब टूटा यानि कि जब विक्टन हुआ जब यह बिखर गया तो टोटल 15 देज बना इसे कितना देज बना? 15 देज बन गया तो यहाँ पर 15 देज जो है वो टूट करके बना कितना देज? 15 याद रखेगा आपको पूछा जाएगा बताइए Soviesang तोटने के बाद टोटल कितना देज बना? तब आपको वहाँ पर जवाब देना है कि टोटल 15 देज बना कितना? 15 देज ठीक है? पंदरा देज में एक देज जो है आज के दिन वो रूस है उस वक्त में Soviesang था जिसमें 15 देज सामिलता लेकन आज सारा खतम हो गया तूट गया है और सिर्फ एक देज है वो है रूस ठीक है? तो सीतिद अंत होने का जो मुख्य कारण आपको पूछा जाए तो वो है Soviesang का विक्तन यानिकि Soviesang जो है वो बरबाद हो गया वो खतम हो गया ठीक है न? यस सर रूची का कुश्वहा बोल रही है यस सर M.D.N. सार बोलने है जी सर जी सर बिलकुल सर चलिए आगे देखेगा अपरोध के बारे में देखिए रॉप और संतुलन देखे परमानों युदे की सुरत में अमेरिका और सुवेशं के बीद विजयता कौन होता? यह तह करना भी असंभव है इसी को लोग अपरोध कहते है यानि कि जब यह युद होता क्योंकि दोनों के पास परमानों होता तो कौन जीतता भाई? आज भी असंभव है बताना क्योंकि USSR भी उस वक्ते बहुत ज़्यदा शक्ति सालिए था आप समझे 15-30 मिलकर के एक USSR था आप समझ सकते कितना शक्ति सालिए होगा हो है ना? तो इन दोनों के बीच कौन विजयता होता? कौन जीतता? ये भी तै करना बहुत क्या था? असंभव था मुश्किल नहीं असंभव, impossible युद होता तभी पता चलता भाई कौन जीत रहा है क्योंकि दोनों महाशक्तियों के पास इतने पर्मानु हतियार थे जो एक दूसरी को विनाश कर सकते थे दोनों ने इस बात को समझा और युद्ध रोक्ताम करने का प्रियास किया जिसी हम लोग कहते हैं अपरोद है ना दोनों के पास इतना परवान भूम था कि एक दूसरी को चाहता तो दोनों बिलकुल पूरी त्रेकिसे समाप्प कर देता लेकिन इस बात को दोनों समझा और फिर इस युद्य को रोका इसी को हम लोग कहते हैं अपरोध इसी को क्या कहते हैं बच्चों अपरोध है ना आगे आप देखेंगे हम लोग दो धुरुवे विश्व का आरंभ, है ना, दो धुरुवे विश्व का आरंभ, यानि कि जो ये दो धुरुवे विश्व का जो शुरुवात हुआ था, वो कैसे-कैसे हुआ था, इसको थोरा सा हम लोग अच्छे से समझने का प्रियास करते है ठीक है देखें दुरों महाशक्तिया विश्व के अलग-अलग हिस्सों पर अपना दबदबा बनाने लगा था दुनिया दो गुटों में असपस्ट रूप से बढ़ गई थी पूरी दुनिया में अपना गुट बनाने लगा था जैसे कहीं पे अमेरिका कोई देस में जा किया जैसे अफगाणिस्तान में गया था पहले कौन रूज गया था तो रूस जो है विलकुल अफगानिस्तान को अपने अनुसर बना दिया कि तुम पुंजवादी पर चलो फिर अमेरिकाबाद ना आया जो कि फिर कहा के रहे यह तो गलत है पुंजवादी है रूस वगर यह कर दिया है तुम जो है नहीं तुम सामियवादी पर चलो कौन कहा रूस का फिर अमेरिका आया नहीं तुम पुंजवादी पर चलो तो इस तरीके से वो लोग पूरी दुनिया को अपने अनुसर चलाना चाहता था ना तो दोनों महाशक्तियां विश्व के अलग-अलग जगह पर जाकर अलग-अलग देशों में अपना दब-दबा बनाने म लगा था, दुनिया जो है वो दो गोटों में असपश रोप से बढ़ गए थी, ऐसे में किसी देश के लिए यह रास्ता था कि वो अपने सुरक्षा के लिए किसी एक महाशक्ति के साथ जूर जाने से इन देशों को हातियार और आर्थिक मदद मिलती थी, हैंकि पूरी अगर अखेले रहेगा तो उनको बहुत दिक्कत होती थी, हैंना, अगर वो रूस के साथ जूर जाता, अमेरिका के साथ जूर जाता तो इससे उनको हतियार विगर आसाने से मिल जाता था, उसको आर्थिक मदद मिलता था, तो इसको पास सिर्फ दो आप्सन था, लेकिन भा एक महाशक्ती के साथ उनको जूरना बहुत जरूरी था। इससे उनको हतियार भी मिलता था, साथ आर्थिक मदद भी मिलता था। ठीक है? इस तरह महाशक्तियों के निर्थते में पूरी दुनिया दो खिंदों में बढ़ गया था। और इस तरीकी से जो पूरी दुनिया है, वो दो खेमों में बढ़ गया था, एक है पच्छमी यूरोप की जो अधिकतर देश था, वो अमेरिका का पक्छलिया था, जबकि पूरी यूरोप की अधिकतर जो देश है, वो सोवेत खेमों में शामिल हो गया था, तो याद उसका जो कंट्रोलर है, वो कौन था, वो था सुवेत रूस, और जो पच्छमी यूरोप था, तो उसका जो कंट्रोलर है, वो कौन था बच्छों, तो वो कौन था, वो था अमेरिका, है ना, पच्छमी यूरोप का कौन था, अमेरिका, कंट्रोलर कौन था, अमेरिका, तो आपको इस तरह के से दो धुरुवे का शुरुवात जो है, दो धुरुवे विष्ववे का आरम है, कुछ इस परकार होने लगा था, ठीक है, अब हम लोग देते है नाटो के बारे में, नाटो के बारे में बहुत important है, और नाटो जो है यहां से भी आपको कभी कभी question फूज दिया जाता है दोसे लेकर करके पांच नमर तका पर्ष्ण जो है नाटो से, सीटो से, सेंटो से यह दो-तिन पर्ष्ण जो है लगबग हर बार रहता है ठीक है सर कल political science कितना बज़े होगा शमा पर्ष्ण अभी political science पर ले चल रही है तो अभी आप नहीं पढ़ रहे हैं कल के बारे में सोच रहे हैं बताईए अभी class हो रही है तो अभी पढ़िए जब परहाई हो रही होती तो परहाई पर के अच्छे से ध्यान दिजिए ताकि मज़ा आए यार जो भी है बहुत मज़ा आता है बच्चे कम जुड़े हैं कम से कम दो देर सो दो सो बच्चे जुड़ते हैं तो आज क्या बात हुआ अभी शेक इतना detail में नहीं पूछता है बच्चो जितना आप लोगों को detail में पूछता है हम सारा चीज़ आपको बताने का प्यास करते हैं ठीक है उसे पंदर देस कौन-कौन था वो भी आपको आगे बता चलेगा डोंट वोरी बट पूसता नहीं है कभी सर कल होगी या नहीं बरातिलाल बिल्कुल होगी बरातिलाल बिल्कुल कल भी कलास होगी कि रोज कलास हो रही है हमने आपसे वादा किया था कि नहीं कि आपकी कलास जो है अब 17 जुन से रोज होगी तो 17 जुन से 7 बजे रोज हो रही है कल भी हुई परसु भी हुई तरसु भी हुई अब सुभ़ भी मैंने आपसे वादा किया कि आप मोर्निंग को भी कलास होगी तो आज से आपका मोर्निंग में भी कलास शुरू हो गया है ना तो आज से वादा जो करते हैं उसको निभाते हैं तो आप बिल्कुल निस्चित रहिए 100% आपकी जो कलास है वो होगी ठीक है बच्चो सर कौन साहिप है एप का नाम तनू कलासेस है पले इस्टोर से डाउनलोड कर लिजेगा ठीक है चले जैनब बुले असलाम वालेकुम वालेकुम असलाम जी बुलिए कैसे है जैनल सानिया आली ओके सर ओके रोहित कुमार सर पीडियाप नहीं मिल रहा है बच्चो पीडियाप जो है वो आपको एप पर मिलेगा औल सब्जेक लिखा हुआ है सबसे उपर में पीडियाप नोट्स में जाकर कि आपको पीडियाप लेना है बुक में जाकर पीडियाप नोट्स में जाकर पीडियाप को लेना है ठीक है प्रियंका सर जी कितना रूपया लगेगा वगर है वगर है अप एप में जाकर करें देख ले ना भाई एप में जाकर देख ले ना आप आपर सब कुछ बताएगा एप डाउनलोड तो करो बहुत सारा चीज़ आपर फीरी में भी अविलेबल है टेस्ट जो है पांच-पांच सेट है जो कि बिल्लकुल फीरी में अविलेबल है तो एक बाद डाउनलोड तो करिए फिर वहां जाकर लेकर सब कुछ देख लेजे कौन सा सब्जेक का मिल रहा है कौन सा पीडियेफ मिल रहा है है ना सारा पीडियेफ आपको मिलेगा जिसको हम लोग कहते हैं North Atlantic Treaty Organization अब सीटो सीटो लाश्ट में टी ओ आता है तो टी का मतलब ट्रिटी ओ का मतलब और जो सुरुवात वाला लेटर होता है जैसे इसमें टोटल चार लेटर है नाटो में टोटल चार लेटर है तो जो टी और ओ है इसका मतलब होता है ट्रिटी ओर जैसे अगर हम लिखें स, इ, अ, टी, ओ, तो यहाँ पर भी लाश्ट में टी ओ आता है तो टी का मतलब होता है ट्रिटी, ओ का मतलब होता है ओर्गनाजेशन ठीक है वैसे नाटो, सीटो, सेंटो, ठीक है तो यह जो लास्टे में T.O. आया, तो यह T.O. का फुल्पॉम क्या होता है, ट्रिटी और्गनाजेशन, याद रहेगा T.O. का फुल्पॉम होता है, ट्रिटी और्गनाजेशन, तो उसी तरह के से नाटो है, तो नाटो का मतलब जो लास्टे का दो अक्षर है, उसका मतलब ट वो किसी जगह को बताता है, जैसे ये क्या बता रहा है, नोर्थ अट्लांटिक के बारे में, यानि कि उत्तरी अट्लांटिक के बारे में बता रहा है, कौन से जगह के बारे में, ठीक वैसे ही ये जो है साउथ इस्ट एस्ट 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 के बारे में, तो यहां पर जो नाटो का फुलपों है, तो T और O का मतलब तो treaty organization होता है, लेकिन N A का मतलब होता है जगय का नाम, याने कि North Atlantic, North Atlantic, याने कि उत्तरी Atlantic, North A का मतलब उत्तर, और Atlantic का मतलब वो जगय का नाम है, तो उत्तरी Atlantic संधी संगठन की जो अस्थापना है, वो पच्छमी ग शुरुआत में टोटल 12 देश थी, कितना देश था? 12, और अभी टोटल कितना देश है? 30, तो याद रहेगा, जब इसकी अस्थापना होई थी, नाटो के अस्थापना होई थी, 1950 में, तो उस वक्त में टोटल इसमें 12 देश सामिल था, कितना? 12, है न? 12, लेकिन अभी कितन टोटल 30 देश है, याद रहेगा, आप लोग को? चलिए, इसका मुख्य उद्देश से क्या था? तो उस वक्त में, यानि कि जब नाटो के अस्थापना करी गई थी, तो उस वक्त में जो इसका मुख्य उद्देश था, वो ये था, कि पच्छिमी देश जितना भी है, यान और एक चीज़ आपको बता देते हैं, अगर अमेरिका उसका मदद नहीं करता, तो इदर सोवेश संग कर देता, और सोवेश संग कर देता, तो जितना भी देश है, वो सोवेश संग का तरब चला जाता, इसलिए अमेरिका का मजबूरी था मदद करना, एक ये भी लोजिक लगा सकते हैं तो इसका जो मुख्य उद्देश है वो है अमेरिका अत्वा पच्छमी यूरोप के देशों को आर्थिक और स्यनिक शक्ति के रोप से मजबूत करना ठीक है तो इसका मुख्य उद्देश है क्या था अमेरिका अत्वा पच्छमी यूरोप के जो देश थे उनक अगे देखेगा बहुत इंपोर्टन लाइन है आपके लिए नाटो ने घोशना की कि उत्तरी अमेरिका अथ्वा यूरोप के इन देशों से किसी एक पर भी हमला होता है तो उसे संगठन में शामिल सभी देश अपने ओपर हमला मानेंगे इस लाइन का मतलब क्या हुआ तो इस लाइन का मतलब हुआ कि अगर जैसे टोटल कितना देश था 12 देश था टोटल कितना देश था 12 देश था ठीक है 12 दोस्त जो है तो हम लोग जो 12 लोग है 12 मैंसे किसी एक पर भी अगर कोई हमला करता है तो हम लोग क्या करेंगे 12 लोग मिल करके उस पर हमला करेंगे ठीक है तो कोई भी अगर 12 लोग है जो हम लोगों पर अगर हमला करता है चाहे हम पर करे आप पर करे या किसी पर भी करे 12 लोगों में से किसी एक पर भी करे तो हम लोग समझेंगे कि यह हम पर हमला हुआ है 12 लोगों पर हमला हुआ है और हम 12 लोग बिलकर के उनको मारेंगे ठीक है तो वही जो है आपका कहला हैगा यहाँ पर वही बात को कहा जा रहा है कि नाटो ने यह officially गोशना किया कि इस देश में जित्रा भी इस नाटो संधी में जित्रा भी देश सामिल है इस में से अगर किसी एक भी देश पर हमला होता है तो उसे संगठन में जित्रा भी देश सामिल है इस संगठन में वो सब समझे तो नाटो का जो गठन हुआ था, यह तो लगभग सबको याद रहता है, लेकिन डेड़ भी कभी कभी फूज दिया जाता है, तो आप याद रिखेगा, 4 अप्रेल 1950 को नाटो का गठन हुआ था, कहां पर अमेरिका के वाशिंग गठन में, याद रिखेगा, अमेरिका के उजचली जो लाया गया था, ओन्यृच उन्टो गठन में, ठीक है, अस्थापना के वक्त कुल 12 थेसों ने मिलकर के इसका गठन किया था, तो याद रिखेगा, यह तीन कुशचन ज़्यादा से यह से पूशाय था, सबसे पहला NATO का स्थापना कब हुआ था 4 अपल 1950 को उस वक्त में कितना देश सामिल था टोटल 12 देश सामिल था और ये कहां पर इसका गठन हुआ था वाशिंग गठन में हुआ था इसका मुख्य उद्धे से क्या है तो इसका जो मुख्य उद्धे से वो ये है कि उस वक्त में यूरोपी देशों की आर्थिक और सैनिक सहता करनी के लिए इसकी अस्तापना किया गया था और अमेरिका ने फिर बाद में गोशना किया कि अगर इस 12 देशों में से अगर कोई इस पर हमला करता है तो फिर हम लोग समझेंगे कि हम लोगों पर हमला हुआ है और फिर पूरे देश मिलके 12 देश मिलके है जितरा भी देश अभी है 30 देश है तो 300 देश मिलके उस पर हमला करेगा तो यही जो है नाटो का मुख्य देश है ठीक है गया था रूस की द्वारा तो याद रहेगा नाटो किसके द्वारा ला गया था अमेरिका के द्वारा सीटू किसके द्वारा ला गया था अमेरिका के द्वारा सेन्टू किसके द्वारा ला गया था अमेरिका के द्वारा और उधर से जो रूस के तलफ से लाया गया था वह ह वर्षा संदी ठीक है ध्यान से सुनिए बच्छो चैटिव अगर मत कीजिए पिलीज यार ने तो हम चैट बन कर देंगे ज्यादा अगर आप लोग मैसेज करोगे तो ठीक है नियाज अंसारी बोलने सर अब्जेक्टिव कब से होगा पहले थोड़ी परा लेने तो थोड़ी पराने से क्या होगा कि आपको कहानी समझ मा जाएगा जब कहानी समझ मा जाएगा तो अब्जेक्टिव भी समझ मा जाएगा आप बिल्कुल टेशन मत लीजिए जिस तरीके से आप लोग के त्यारी होगी बहतर होगी हम वही करेंगे ठीक है आपको पहले एक कलास लेते थे आप दो कलास कर दिये, है ना, तो बिल्कुल टेशन मत दिजे बच्चों, जैसे जैसे सराचीज होता है, वह ऐसे वह से हम लोग त्यारी करेंगे, और हाँ, तेंथे कलास का भी त्यारी सुरू हो गया है, त्यारी सुरू हो गया है, चैनल का आप तनु कलासेस है, इसी वीडि है, डिजिडल पैनल पर, बिल्कुल फ्री सराची जो हाँ पर दिया जा रहा है, तो जो भी परहाई करना चाहते है, जो भी इच्छुक है, एक बार आकर के ट्राई करें, एक बार आकर के जरूर पढ़ें, है ना, तो टेंथ कलास का त्यारी सुरू हो गया है, आप लोग फ हाँ, ओके सर, जी सर, बिल्कुल बताएंगे, चले, थैंक यू, क्या नाम है, दरशन कुमार, हाँ सर, हाँ, रंजीत यादब, पटेल शॉर्ट वीडियो बोल रहे है, हाँ, चले, जितने भी लोग हाँ बोल रहे हैं, मनी सरकार, धमू यादब हो गए, सचिन कुमार हो बताएंगे, आप लोग, प्लीज, टेंद क्लास के बारे में, ठीक है ना, मेरी दो सिष्टर दस्म है, अभिशेक, शौ, आप भी बताएंगे, चांदनी, परवीन, टेंद क्लास में, मेरा भाई है, चले, जितने लोगों को भी भाई है, तो हाँ सर, बताएंगे, थैंक रूबी आरा, यसर है, सिष्टर है, चले, जितने लोगों को भी सिष्टर है, जितने लोगों को भी भाई है, प्लीज, आपको बता ना, अपने भाई को, दोस्तों को, टेंद क्लास के चैनल के बारे में, है ना, क्योंकि आप लोगों को जिस तरे कैसे यहां पर तयारी करा यहां से भी आपको लगबग 2-5 नमर का परशन कभी कभी पूझ दिया जाता है तो वर्षा जो संदी है वर्षा पैक्ट है यह जो है लाया गया था किसकी द्वारा सुवेत रूस की द्वारा कभ लाया गया था 1905 में पूछा जाता है डेट अक्सर आपको वर्षा संदी के ब मुकाबला करने के लिए वर्षा संदी की है ना यानि कि पुर्वी गडबंदन यानि कि जो सुवेत रूस है वो नाटो का मुकाबला करने के लिए वो भी जो है एक संदी बनाया उस संदी का नाम वो रखा वर्षा संदी यानि कि वर्षा पैक्ट किसको किसका मुकाबला कर करने के लिए नाटों का मुकाबला करने के लिए किसका मुकाबला करने के लिए नाटों का मुकाबला करने के लिए कब लाया गया था 95 में किसके दवारा सुवेत संग के दवारा ठीक है महाशक्तियों ने अपने भूट में छोटे-छोटे देशों को शामिल करने के लिए कुछ कुछ शक्तियों का भी इस्तिमाल किया, आपने अपने शक्तियों का अगर मेरे तरप नहीं आव गए, तो बारबसात ये कर देगे, वो कर देगे, इस तरीकी से उनको धंकी भी दिया, किसी किसी देसों को, जो दिस सामिल नहीं होना चाहता था. पुर्वी और दक्षिनी पुर्वी एसिया तता पच्छिम एसिया में अमेरिका ने गड़बन्दन का तरीका अपनाया इन संगटनों को सीटों तता सेंटों कहा गया यानि कि जैसे एक तो पहले नाटो लाया ही गया था अमेरिका के द्वारा फिर वर्षा संधी लाया गया, किसके दौरा, सुवेत रूज के दौरा, ठीक है, फिर क्या हुआ, कि जो यह है, यानि कि जो पुर्वी और दक्षिन पुर्वे एसिया है, एक पुर्वी और एक दक्षिन पुर्वे एसिया है, साउथ इस्ट एसिया जिसको बोलते है, ठीक है तो पुडवी और दक्षिन पुडवी एसिया तता पच्छिम एसिया में अमेरिका ने गड़बंदन करने के लिए और दू पैक्टो को लाया और दू संधी को लाया एक का नाम रखा गया दो संगठन लाया एक रखा गया सीटो और एक रखा गया सेंटो यानि कि और दो संगठर बनाया गया किसके दवारा अमेरिका के दवारा ठीक है एक विश्टेडर बोल लिए सर थुरा जूम करिए क्या आप लोग को नहीं दीख रहा है बच्चो अब सही है अब दीख रहा होगा के लिए है ना तो अमेरिका जो है और दो मतलब की अपनाया था ठीक है सीटो और सेंटो के जवाब में फिर सुवे संग सामयवादी चीन के व्यतनाम उत्तरी कोडिया और इराग के साथ मजबूत संब्ध मना लिया ठीक है ना तो पहले तो वर्षा नाटो लेके आया अमेरिका के दौरा फिर उसका कंपेर करने के लिए जो वर्षा सं मतलब की रूस क्या किया कि व्यतनाम के साथ हो गया चीन ने व्यतनाम उत्तरी कोडिया और इराग के साथ यह बहुत अच्छा संब्ध बना लिया कौन? सुवेसंग है ना इराग जो किसके तरफ था? सुरेट संग के तरफ, चीन किसके तरफ था? सुरेट संग के तरफ और वे इतराम वगर तो इनके साथ यह अच्छा समझ बना दिया किसके खिलाप में? C2 और C2 के खिलाब में C2 का full form क्या होता बच्छो देख लिजे आप लोगे पर मैंने भी क्या बताया कि जो आपर T.O आ जाए तो T.O का मतलब होता है Treaty Organization जैसे आपर T.O है, C2 है तो C2 में last time में देखिए यहापर आ जाएगा Treaty Organization क्या आ जाएगा? Treaty Organization तो कभी भी अगर full form पूझ दिया जाए तो T.O का तो full form आपको 100 पर से याद रहना चाहिए चाहा नाटो आए, C2 आए, सेंटो आए last time में जो T.O आता है उसका मतलब ही होता है Treaty Organization Treaty Organization बाकि जो सुरुवात वाला है वो जगह को बताता है जैसे S.E.A S का मतलब South, E का मतलब East A का मतलब A.C.N S का मतलब South, E का मतलब East A का मतलब A.C.N उसी तरीके से C.E.N.T.O T.O का मतलब तो Treaty Organization हो गया और C.E.N. का मतलब Central C.E.N. का मतलब Central ठीक है? तो यहाँ पर आप देख सकते है Central Treaty Organization South East Asian Treaty Organization जिसको हिंदी में बोलते है South का मतलब होता दक्षिन East का मतलब होता पूर्व A.C.N. का मतलब A.C.I और Treaty Organization का मतलब होता है Organization का मतलब होता संगठन जिसको हम लोग और उर्दू भसाव इसको तंजीम कहते हैं तंजीम आप लोग सुर्य होंगे और T का मतलब तो ट्रेटी होता ही है ठीक है जिसको हम लोग हिंदी में कहते है संधी ट्रेटी का मतलब संधी आपके साथ मेरा ट्रेटी हो गया मतलब संधी हो गया और Organization का मतलब संगठन Organization का मतलब संगठन ठीक है तो आपको समझ में आ गिया, central के बारे में समझ में आ गिया, आया के निए फटाफट बताओ, live chat कलोज कर दीजिए sir, money सरकार कह रहे हैं, कुछ-कुछ बच्चे doubt वेगर पूचते हैं, इसलिए नहीं करते हैं, बट जो बच्चे परने वाले हैं, वो ध्यान से पढ़िए, live chat म आपस में चार्ट कर रहा है, पताने क्या बात है, उनको block करना ही एक option है मेरे पास, ठीक है, block करना ही एक मादर option है आप लोगों को मेरे पास, क्या आप लोग को block कर दिया जाए, जो इधर उधर के chatting कर रहे हैं, है कि नहीं, तो sito का मतब समझ माय किया ना, पूछा जाता है, यह full form आपको लगभग objective में पूछा जाता है, मैं इसे नहीं बोल रहा हूँ, मैं इसे यहाँ पर आपको नहीं बता रहा हूँ, sito का full form आपको पूछा जाएगा, sento का पूछा जाएगा, आप रटीये नहीं, आपको याद हो जाए, इसलिए मैं आपको detail में बताता हूँ, इसलिए बोल रहा हूँ, कि TO का मतलब treaty organization होता है, उनके बाद जितना भी लेटर है, यह जो है जगा को बताता है, South East Asian, CEN का मतलब Central, TO का मतलब organization, उसे तरह NATO का मतलब N का मतलब North, A का मतलब Atlantic, बाके जो TO आता है, उसका मतलब होता है treaty organization, ठीक है, NATO के स्थापना 4 अप्टेर 1950 को ठीक है, कहां पर होता, Washington में, टोटल देश उस वक्त में कितना था, जब इसका स्थापना हुआ, 12 है, अभी कितना है, 30, ठीक है, चलिए, आगे एक और point को देखेगा, बहुत जवर्दस line है, बहुत ही अच्छा है, छोटे देश निम्न कारणों से महाशक्तियों के बड़े निम्न कारण है, जो कि हम आपको बताएंगे, जैसे सबसे पहले महतकुन संसादन, जैसे कि तेल और खड़ीन, है न, नहीं कि छोटे-छोटे देश जो है, वो निम्न कारणों से महाशक्तियों के बहुत बड़े कामाते थे, कौन-कौन से कारण से महाशक्तियों के कामाते तो सबसे पहला बहुत सारा ऐसा देश था, जहाँ पर तेल और खड़ीच पर आ जाता था, जैसे कि इराग था, अब अगर वहाँ पर अमेरिका कबजा कर लेगा, या सुवेस्सन कबजा कर लेगा, तो इससे बेनिफिट किसको होगा, सुवेस्सन को होगा, क्यूं? क्योंक किसी तरीके से अपने ओर खिशना चाता था, कि किसी तरीके से ये मेरे तरफ आ जाए, उसके बाद हम इसका जो भी तेल है, वो निकाल के देंगे, और हमको बहुत फायदा होगा, ठीक है? तो सबसे पहला कोई अगर खनीच पैया जाता था, कोई अगर तेल पैया जाता था हुआ है, वो क्योंकि अमेरिका जो है, वो बहुत दूर है, और वो चीन पर अटेक करना चाहता है, चीन कभी भी अगर, क्योंकि चीन का खुला दुस्मन है अमेरिका, और अमेरिका का खुला दुस्मन चीन है, तो अमेरिका भारत के साथ सिर्फ इसलिए दोस्ति बना के benefit है, कभी भी कोई हत्यार वो ला सकता है, हम लोग भी लेके जा सकते हैं, इस तरीगे से दूस्ती है, है ना, तो किसी देशों को अपने और घीच लेने का मतलब क्या होता है, कि हम आसानी से सेना को एक जगह से दूसरे जगह लेके जा सकते हैं, आसानी से हम कोई भी हत्यार को एक जगह से दुसरे जगह लेके जा सकते हैं यही सबसे बड़ा कारण होता है कि कोई देश को अपने योर क्यों खीशते हैं थीक है तो भूर छेत्र यानि कि हत्यारा और सेना का सांचालन करने के लिए कोई देश जो है छोटा देश बहुत काम आता था महाशक्तियों का छोटा देश जो है वो बहुत काम आता था किसका महाशक्तियों का सैरिक ठीका ने जहां से महाशक्तिया एक दुसरे को जासुसी कर सके अभी हमने को क्या बताया जैसे आज के दिन चीन क्या किया है वो स्रेलंका को अपजा कर लिया है पाकिस्तान को अपने तरफ कर लिया है और भी कई ऐसे देश है दुनिया में जिसको अपने तरफ कर लिया है क्यों कर लिया ताकि वहाँ पर वह अपने सेना को रख सके चाहाँ उसको कर्जे देकर के डुबा देता है जैसे स्री लंका को पूरा कर्जे देकर के उसको डुबा दिया अब उसका एक जगह को ले लिया वहाँ पर उन जगह में वो क्या करता अपने सेना को रखता है क्यों रखता वाई तो क्योंकि जब वो हमला करेगा तो चारत रप से हमला करेगा माल लेते हैं यह आपका भारत है इधर आपको स्रिलंका है इधर आपको चाइना है इधर पाकिस्तान है ठीक है इधर मालदिव है तो वो क्या करेगा चाइना क्या करेगा कि यहां पर भी इसको भी यहां तो हीए है वो स्रेलंका को भी कबजा कर ले या पाकिस्तान को भी साथ अच्छा दोस्ती है यहां पर भी अपना सेना भेज देगा यहां पर भी सेना भेज देगा इससे क्या हो जब यूद होगा तो आसानी से हमला कर सकेगा तो उसी को कहते है सैनिक ठिकाने तो सैनिक ठिकाने जहां से महाशक्तियां क्या होता है एक दुसरे का वो जासुसी आसानी से कर लेता है एक दुसरे का वो जासुसी जो है वो आसानी से कर लेता है ठीक है उसके बाद आर्थिक मदद आर्थिक मदद आर्थिक मदद भी जो है ये भी एक कारण है जिससे क्या होता था कि जो महाशक्तियों के बहुत बड़े बड़े काम आता थे कौन छोटे देस याद रखेगा छोटे देस बड़े देसों के जो काम आते थे वो निम्न कारणों के वज़े से आते थे, ये चार कारण हमने आपको बताया, इस चार कारण को अगर पूज़ दिया जाए, तो आप अपने भासा में जितना हो सके, एक एक कोईंट देखर के, अपने सब्दों में आप आथाने से लिख सकते हैं, ठीक है, छोटे देशों को महाशक्तियों के बहुत ज़रुरी बना देता था, क्या बना देता था बच्छो बहुत जरुरी, यानि कि छोटे देस, बरे देसों के साथ रहे, ये बहुत ज़रुरी बना देता था, ये इसे कारण दे, ठीक है, कोई अगर कोर्स में जोईन करना चाहते हैं, तो आप simply देखिए, कुछ नि अगर आप बिहार बोड से हैं, तो आपको जोएन करना है संकल पर बेच, ठीक है, अगर आप बिहार बोड को छोड करके दूसरा बोड से हैं, तो वहाँ पर आपको जोएन करना है सफलता बेच, ठीक है, तो टोटल आपको एप में दो बेच मिलेगा, एक संकल पर एक सफलता, सफलता जो है वो अधर बोर्ड के लिए है और जो संकल्प है वो बिहार बोर्ड के लिए इस पिसली तो आप जो है दोनों बेश को जोईन कर सकते हैं याप लाइब क्लासे हैं PDF Notes, Taste और Doubt Session अगर आप लाइब क्लास में बच्चे पढ़े सताई हैं क्या वोल रहे हैं तो आप संकल्प और सफलता में जो भी बेच आपको जोईन करना है और अगर आप इन बेच में नहीं जोईन कर पाते हैं तो PDF जो है आप जरूर अप से ले लिजेगा एक बार में चेप्टर वाइड सभी तरह का PDF जो है आपको मिल जाएगा कहाँ पर मिलेगा बच्चों एप पर ठीक है ना चलिए अब एक लास्ट पॉइन को डिसकस करते हैं फिर जो है इस चेप्टर को हम लोग फिर पार्ट तू में खतम करेंगे है ना एक है पुझिवाद और एक है समाजवाद एक है पुझिवाद और एक है समाजवाद फिर जो पार्ट तू आपका आएगा पार्ट तू जो आपका आएगा वहाँ पर हम लोग क्यूबा के मिसाल संकट के बारे पढ़ेंगे और यह जो क्यूबा के मिसाल संकट है वेरी वेरी इंपोर्टेंट है लगबख लगबख आपको पांच नमर का जो प्रश्ण है यहां से पूसता है QI के मिसाल संकट से ठीक है चलिए पुझिवाद क्या होता है तो देखे जब व्यक्ति अपने संपत्यों का मालिक खुद होता है प्राइवेट सेक्टर जिसको कहते है अब हमने पको बताया जब आदमी प्रोपर्टि का मालिक वो खुद हो उसको पुझिवाद और अगर आपका जो प्रोपर्टि है जो संपत्य है उसका मालिक अगर सरकार हो तो उसको कहते हैं समाजवाद जानी कि व्यक्ति के संपत्ति सरकार के कंट्रोल में हो, नियंतरन में हो, कंट्रोल नियंतरन का मतलबी होता है कि वो आप उसका मालिक है, तो अगर आपका संपत्ति का मालिक अगर सरकार है तो उसको समाजवाद करेंगे, और अगर आपका संपत्ति का मालिक अगर आप खुद करेंगे और कोसिस करेंगे इस चैप्टर को समाप्त करने की तो आप लोग फटाफ़ बताईए आज का सेशन आप लोग को कैसा लगा फिलीज वीडियो को अभी तक जो शेर नहीं किये हैं तो कलाज छोड़ने से पहले वीडियो को जितना हो से कि आप लोग शेर कर दीजिएगा है ना ज्यादा सेदा शेर करिएगा और अपने दोस्तों को बताईएगा यहाँ पर कि यहाँ पर जो त्यारी है वो शुरू हो चुकी है और किसी को PDF लेना हो तो आप इप इंस्टोल करिएगा अप का नाम तनू कलासेस है और किसी को दिक्कत भी होता है बहुत सारे बच्चे ऐसे भी है प्यारे प्यारे बच्चे जिनको दिक्कत होता है किस सरम को समझवा नहीं आ रहा है बहुत तरह का दिक्कत हो रहा है है ना तो उनकी लिए क्या है एक special उपाय है, नंबर मुझे भी याद नहीं है एक नंबर आप लोगों के लिए launch किया गया है नंबर है, आपको दे देते हैं इस नंबर पर आप contact करिएगा 87 096 87096 10 975 ठीक है इस नंबर पर एक बार में call नहीं उठाया जाए तो फिर आप एक गंडा, दुगंडा के बाद दुबरा कॉल किजेगा 87096 10975 87096 10975 इस नंबर पर आप call, message वगरा कर सकते हैं आसानी से पूछ सकते हैं कूर्स के बारे में, बेच के बारे में ठीक है चलिए, सर जारकन बोर्ट का बच्चे को पराइए जारकन जारकन बोर्ट भी पर सकता भाई मैं तो कह चुपा हूँ पहले चलिए, ओके सर शरीप भाई कटियार में कहां से है सर मैंने पहले ही like and share कर दिया thank you भूमी सर क्लास कितने बज़े से होती है सारे 6 बज़े से बच्चे बताये तो कितने बज़े से सारे 6 बज़े अभी जो क्लास है वो सारे 6 बज़े होड़े थी है रहा सारे 6 से सारे 7 एक गंड़े के क्लास आपकी हुई अच्छा लगा reply me फी वगर आप एप में जाके देख लिजएगा call करके पूछ लिएगा सर पाट टू कब आएगा पाट टू कल आएगा भाई नौशाद चलो मेरा नाम लीजिए सर एक बार प्लीज नोथिन जी बताइए शातिश कुमार कल होगा ना